साथियों मन की बात को लेकर मुझे इस बार एक और खास संदेश युनेशको की डीजी ओद्रे औजुले का आया है उन्होंने सभी देश वाच्छों को सो एपिसोड के इस शांदार जर्ने के लिए शुपकामनाय दी है साथ ही उन्होंने कुछ सवाल भी पूछे हैं आये पहले युनेशको की डीजी के मन की बात सुनते हैं नमास्टे, Excellency, Dear Prime Minister On behalf of UNESCO, I thank you for this opportunity to be part of the 100th episode of the मन की बात radio broadcast UNESCO and India have a long common history We have very strong partnerships together in all areas of our mandate education, science, culture and information and I would like to take this opportunity today to talk about the importance of education UNESCO is working with its member states to ensure that everyone in the world has access to quality education by 2030 With the largest population in the world could you please explain the Indian way to achieving this objective UNESCO also works to support culture and protect heritage and India is chairing the G20 this year World leaders will be coming to Delhi for this event Excellency, how does India want to put culture and education at the top of the international agenda I once again thank you for this opportunity and convey my very best wishes through you to the people of India A bientôt, merci beaucoup Thank you Excellency I am happy to interact with you in the 100th मन की बात program I am also happy that you have raised the important issues of education and culture Sathiyo, UNESCO की DG ने Education and Cultural Preservation यानी सिक्षा और संस्क्रिती सम्रक्षन को लेकर भारत के प्रहासों के बारे में जानना चाहा है इस दोनों ही विशे मन की बात के पसंदिता विशे रहे हैं बात सिक्षा की हो या संस्क्रिती की उसके सवरक्षन की बात हो या संवर्धन की भारत की यह प्राचिन परंपरा रही है इस दिशा में आज देश जो काम कर रहा है वो वाकई बहुत सरहानी है National Education Policy हो या क्षेत्रिय भासा में पढ़ाई का विकल्प हो Education में Technology Integration हो आपके ऐसे अनेक प्रयास देखने को मिलेंगे वर्षो पहले गुजरात में बहतर सिक्षा देने और Drop-out डेट्स को कम करने के लिए गुणोत्सव और साला प्रवेश उत्सव जैसे कारकम जन भागीदारी की एक अधभूत मिशाल बन गए थे मन की बात में हमने ऐसे कितने ही लोगों के प्रयासों को हाइलाइट किया है जो निस्वार्त भाव से सिक्षा के लिए काम कर रहे है आपको याद होगा एक बार हमने ओडिसा में ठेले पर चाय बेचने वाले स्वरगिया डीप प्रकास राव जी के बारे में चर्चा के थी जो गरीब बच्चों को पढ़ाने के मिशन में लगे हुए थे जारखन के गावों में डीजिटल लाइबरेरी चलाने वाले संजय कश्चप जी हो कोविड के दोरान एर लर्निंग के जरिये कई बच्चों की मदद करने वाली हैमलता एनके जी हो ऐसे अनेक शिक्षकों के उधारण हमने मन की बात में लिये हैं हमने कल्ट्रल प्रिजर्वेशन के प्रहासों को भी मन की बात में लगाता जगदी है लक्सद्विप का कुम्मेल ब्रदर्स चलेंजर्स क्लब हो या करनाटका के क्वेम स्री ची कलाचेतना जैसे मंच हो देश के कोने कोने से लोगों ने मुझे चिठी लेकर ऐसे उधान भेजे हमने उन तीन कमपेटेशन को लेकर भी बात की थी जो देशभक्ती पर गीत लोरी और रंगोली से जुड़े थे आपको ध्यान होगा एक बार हमने देशभर के स्टोरी टेलर से स्टोरी टेलिंग के माध्यम से सिक्षा की भारतिय विधाओं पर चर्चा की थी मेरा अटूट विश्वास है कि सामूहिक प्रयास से बड़े से बड़ा बड़ाव लाया जा सबता है इस साल हम जहां आजहादी के अमरितकाल में आगे बढ़ रहे हैं वहीं G20 की अध्रिक्स्ता भी कर रहे हैं यह भी एक वज़े हैं कि एजुगेशन के साथ साथ डायवर्स ग्लोबल कल्चर्स को समरुद्ध करने के लिए हमारा संकल्प और मजबुत हुआ